ओम शांति। आज हम मीठे बाबा की 13 अप्रैल 2024 के मीठे महावाक्य सुनेंगे। प्यारे बाबा, आज हम बच्चों को कहते हैं मीठे बच्चे, बाबा 21 जन्म के लिए तुम्हारी दिल ऐसे बहला देते हैं जो तुम्हें दिल बहलाने के लिए मेले मलाखड़े आदि में जाने की दरकार नहीं है। आजकल तो दिल बहलाने की बहुत बात होती है, है ना? कहते दिल नहीं लग रहा, दिल बहलाना है। तो मेले मलाखड़े और आजकल तो दिल बहलाने के कितने साधन बने। तो बाबा कहते हैं, बाबा इस समय हमारे दिल ऐसी बहलाते कि 21 जन्मों तक हमें दिल बहलाने के साधनों की आवश्यकता नहीं पड़ती। प्रश्न है, जो बच्चे अभी बाप के मददगार बनते हैं उनके लिए कौन सी गारंटी है? तो बाबा कहते, श्रीमत पर राजधानी स्थापन करने में मददगार बनने वाले बच्चों के लिए गारंटी है कि उन्हें कभी काल नहीं खा सकता। जो बच्चे श्रीमत पर राजधानी स्थापन कर रहे हैं ना, तो बाबा उन्हें क्या गारंटी देते कि तुम्हें कभी काल नहीं खा सकता, माना 21 जन्मों तक अकाले मृत्यु नहीं होगी। सतयुगी राजधानी में कभी अकाले मृत्यु नहीं हो सकती है। मददगार बच्चों को बाप द्वारा ऐसी प्राइज मिल जाती है जो 21 पीढ़ी तक अमर बन जाते हैं। 21 पीढ़ी तक अर्थात 21 जन्म बुढ़ापे तक गारंटीड है ना, ऐसा नहीं कि समय से पहले शरीर छूट जाए। 21 पीढ़ी तक पता है बुढ़ापे तक चलेंगे। लेकिन किनको मिलती है ये गारंटी? जो श्रीमत पर राजधानी स्थापन करने में मददगार बनते हैं। हर बच्चे को नहीं, मददगार बच्चों को बाबा गारंटी करते कि हाँ अकाले मृत्यु से 21 जन्म छूट जाएंगे।
ओम शांति। बने बनाए सृष्टि चक्र अनुसार कल पहले मुआफिक शिव भगवानुवाच। हाँ, बाबा जैसे शब्द अक्षर कोई बोल सकता? बाबा ड्रामा के पट्टे पर खड़े होकर क्या कहते? बने बनाए सृष्टि चक्र अनुसार कल पहले मुआफिक शिव भगवानुवाच। अब अपना परिचय तो बच्चों को मिल गया, बाप का भी परिचय मिल गया, बेहद के बाप को तो जान लिया है ना, सब कुछ जान लिया, बाबा के गुण, कर्तव्य, संबंध, निवास स्थान सब कुछ जान लिया, और बेहद के सृष्टि के आदि मध्य अंत को भी जान लिया। नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार कोई अच्छी रीति जान जाते हैं जो फिर समझा भी सकते हैं। अब जान तो सबने लिया, लेकिन जिसने जितना पुरुषार्थ किया उतना धारणा की, और जो जितना धारण करते उतना समझा सकते हैं। कोई अधूरा कोई कम। जैसे लड़ाई में भी कोई कमांडर इन चीफ होते, कोई कैप्टन, कोई क्या बनते हैं ना, तो यहाँ रूहानी सेना में भी नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार कोई कमांडर है, कोई कैप्टन है, कोई है ना, कोई सिपाही है, कुछ और है। राजाई की माला में भी कोई साहूकार प्रजा है, कोई गरीब प्रजा, सब नंबरवार है। तो बाबा कहते यहाँ भी नंबरवार है और राजाई की माला में भी नंबरवार है। ऐसा नहीं स्वर्ग में सब एक है, नहीं, पद तो अलग अलग है ना, कोई राजा है, कोई साहूकार प्रजा, कोई गरीब प्रजा। बच्चे जानते हैं बरोबर हम खुद श्रीमत पर, सृष्टि पर श्रेष्ठ राजधानी स्थापन कर रहे हैं। ये बात सबको धारण हो गई ना कि श्रीमत पर हम सृष्टि पर श्रेष्ठ राजधानी स्थापन कर रहे हैं। श्रीमत अनुसार जब हम एक एक कर्म के कदम बढ़ाते हैं तो अपने लिए जैसे राजधानी तैयार कर रहे हैं। जितनी जितनी जो मेहनत करते हैं उतनी उतनी बाप से प्राइस मिलती है। आजकल शांति के लिए राय देने वाले को भी प्राइस मिलती है, मिलती है ना पीस प्राइस, और तुम बच्चों को भी प्राइस मिलती है, है ना। राय तो बाबा देते हैं, हम उस राय पर चलकर जब राजधानी बनाते हैं, पीस स्थापन करते हैं, तो हमें पीस प्राइस मिलती है। वो पीस प्राइस क्या है कि हम उस पीस और हैप्पीनेस की दुनिया में राज्य करते हैं।
वो उनको नहीं मिल सकती। उनको हर चीज़ अल्पकाल के लिए मिलती है। हमें तो ऐसी पीस प्राइज़ मिलती है जो हम पीस, प्योरिटी, प्रोस्पेरिटी की दुनिया में, है ना, हैप्पीनेस की दुनिया में इक्कीस जन्म राज्य करते हैं। तुम बाप की श्रीमत पर अपनी राजधानी स्थापन कर रहे हो। सो भी इक्कीस जन्म इक्कीस पीढ़ी के लिए गारंटी है है ना, कि वहाँ न दुख है, न शोक है, न रोग है है ना, न अकाल मृत्यु है, गारंटीड सुख, शांति, संपत्ति, पवित्रता। वहाँ बचपन व जवानी में काल खाता नहीं है। ये भी जानते हो न मन न चित्त था, हम ऐसे स्थान पर आकर बैठे हैं जहाँ तुम्हारा यादगार भी खड़ा है, है ना। यही दिलवाड़ा मंदिर भी है यादगार आबू में, जहाँ तपस्या और राजाई का चित्र है, और यही ड्रामा प्रमाण हम आकर तपस्या कर रहे हैं राजाई के लिए, राजधानी स्थापन कर रहे हैं श्रीमत पर। तो कितना सुंदर ये संगम युग है जहाँ प्रैक्टिकल पार्ट भी बज रहा है और उसका यादगार चित्र भी वहीं खड़ा है। जहाँ पाँच हजार वर्ष पहले भी सर्विस की थी। दिलवाड़ा मंदिर अचल घर गुरु शिखर है, है ना। गुरु शिखर ऊंचे ते ऊंचे परमधाम निवासी बाबा की निशानी, अचल घर हमारी स्थिति की निशानी, और गुरु दिलवाड़ा मंदिर में तपस्या और राजाई दोनों की निशानी। सतगुरु भी ऊंचे ते ऊंचा तुमको मिला है जिसका यादगार बनाया हुआ है, है ना। गुरु शिखर इसलिए बहुत ऊंचा ऊंचा बनाया है। अचल घर का भी राज तुम समझ गए हो, वो हुई घर की महिमा, है ना। अचल घर फिर घर की महिमा, स्थिति की भी है और घर की महिमा, क्योंकि हमारा घर शांति धाम कैसा है, ऐसे अचल अडोल शांत अवस्था का स्थान। तुम ऊंचते ऊंच पद पाते हो अपने पुरुषार्थ से। ये है तुम्हारा वंडरफुल जड़ यादगार, है ना, जिसमें पुरुषार्थ भी दिखाया और पद भी। दिलवाड़ा मंदिर में ऐसे तपस्या करते हुए आत्मदीप जगी हुई है और तपस्वी बैठे एक सौ आठ, वो चित्र भी है और ऊपर छत पर स्वर्ग का चित्र दिखाया है। तो तपस्या का भी यादगार है और प्रारब्ध का भी।
वहाँ ही तुम चैतन्य में आकर बैठे हो। बाबा कहते देखो कितना वंडरफुल ये संगम है कि जहाँ यादगार खड़ा है वहीं चैतन्य में आकर बैठते हैं। ये सब है रूहानी कारोबार जो कल पहले चली थी, उनका पूरा यादगार यहाँ है, है ना। देखो ये रूहानी कारोबार जैसे अभी चल रही है, ऐसे कल पहले भी चली थी और यादगार भी वहीं बना हुआ है। नंबर वन यादगार है, जैसे कोई बड़ा इम्तहान पास करते हैं तो उनके अंदर खुशी और रौनक आ जाती है। फर्नीचर पहरवाइश कितनी अच्छी रखते हैं, है ना। बाबा कहते किसी को कोई इम्तहान भी पास कर लिया, छोटा मोटा पद भी मिलता है तो चाल चलन पहरवाइश बदल जाती है। और हम तो फिर क्या बन रहे, मनुष्य से देवता। तुम तो विश्व के मालिक बनते हो, तुम्हारे से कोई भेंट कर नहीं सकता। तो वहाँ के चाल चलन रंग रूप पहरवाइश, बाबा कहते वो तो ऐसे होंगे जो आज उसका चित्र बनाने के लिए भी वो तत्व नहीं है। ये भी स्कूल है, पढ़ाने वाले को भी तुम जान गए हो। भगवानुवाच ना, भगवानुवाच हम सुनते आते थे, लेकिन पता थोड़ी था कि ऐसे प्रैक्टिकल में भगवान पढ़ाते हैं आकर। भक्ति मार्ग में जिसको याद करते हो, पूजा करते हो, कुछ भी पता नहीं पड़ता है, है ना। पता थोड़ी पड़ता है कि वो ऐसे आकर पाठ बजाते हैं। भक्ति मार्ग में देखो पुकारते भी हैं, पूजा भी करते हैं, लेकिन जानते थोड़ी हैं कि प्रैक्टिकल में भगवान आकर इस प्रकार टीचर बन पढ़ाते हैं। बाप ही सम्मुख आकर सब राज समझाते हैं, क्योंकि ये यादगार सब तुम्हारे पिछाड़ी की अवस्था के हैं। यादगार सारे संपूर्ण स्वरूप के बने हुए हैं, पिछाड़ी की संपूर्ण अवस्था के बने हुए हैं, है ना। अचल घर हो या दिलवाड़ा मंदिर हो, वो हमारी जो अच्छी तपस्वी अवस्था, स्थिर एकाग्रचित अवस्था की यादगार है। अभी रिजल्ट नहीं निकली है, जब तुम्हारी अवस्था संपूर्ण बन जाती है उनका फिर भक्ति मार्ग में यादगार बनता है, है ना। जैसे जो मंदिर भी बनते हैं वो हमारी संगम युगी की, संगम युग की संपूर्ण दाता स्वरूप स्थिति जब बन जाती है अंतिम अवस्था, उसी के यादगार चित्र मंदिर में भी बनते हैं।
जैसे रक्षाबंधन का यादगार होता है ना, जब पूरी पक्की राखी बांध हम अपना राज्य भाग्य ले लेते हैं तब फिर यादगार नहीं मनाते हैं, है ना। तब फिर राज्य भाग्य ले लिया, फिर वहाँ सतयुग में थोड़ी रक्षाबंधन मनाएंगे। अभी तब तक बांधने का यादगार चलता है जब तक पूरी पक्की अवस्था बनकर राखी खोली नहीं है, है ना। रक्षाबंधन खोलते कब है? जन्माष्टमी पर। तो पूरी पक्की अवस्था हो गई, फिर राज्य प्रारंभ हो गया, सतयुग प्रारंभ हो गया, तो उसके बाद और यादगार नहीं मनाते। इस समय तुम्हें सबकी सभी मंत्रों का अर्थ समझाया है। मंत्र कौन कौन से हैं? ओम शांति, मन मना भव, मध्याजी भव। अब इन सब का अर्थ, हम सो सो हम, ये सारे मंत्रों का अर्थ हमें अब बहुत अच्छे से समझ आया है। ओम का अर्थ समझाया है। ओम का अर्थ कोई लंबा नहीं है। ओम का अर्थ क्या है? अहम आत्मा मम शरीर, मैं आत्मा मेरा शरीर। ओम का अर्थ है अहम आत्मा मम शरीर। अज्ञान काल में भी तुम देह अभिमान में रहते हो तो अपने को शरीर समझते हो। दिन प्रतिदिन भक्ति मार्ग नीचे गिरता जाता है, तमो प्रधान बनता जाता है। दिन प्रतिदिन क्या होता है भक्ति मार्ग में? रोज रोज गिरावट होती है। हर चीज़ पहले सतो प्रधान होती है, है ना। आदि में कोई भी चीज़, चाहे आत्मा है, तत्व है, सभी सतो प्रधान होते। और भक्ति भी पहले सतो प्रधान थी। सतो प्रधान भक्ति माना एक शिव बाबा की अव्यभिचारी भक्ति। जब एक सत शिव बाबा को याद करते थे, थे भी बहुत थोड़े, है ना, उस समय ऐसा नहीं इतनी पॉपुलेशन थी, थोड़े थे और भक्ति भी एक की करते थे। दिन प्रतिदिन वृद्धि बहुत होनी है। विलायत में जास्ती बच्चे पैदा करते हैं तो उनको इनाम मिलता है, है ना। वो समझते हैं हमारे लश्कर बड़े बने, हमारी, है ना, ऐसे पावर बढ़े, ज़्यादा बच्चे पैदा हो तो। और बाप कहते काम महाशत्रु है, सृष्टि की बहुत वृद्धि हो चुकी है, अब पवित्र बनो। अब बाबा कहते देखो, एक तरफ कहते हैं कि पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हो रही है, दूसरी तरफ पॉलिसी बनाते और बच्चे पैदा हों, लेकिन बाबा कहते हैं कि अब, है ना, भगवान उवाच तो सत्य है ना। बाबा कहते बहुत वृद्धि हो चुकी, अब पवित्र बनो।
तुम बच्चे सृष्टि के आदि मध्य अंत को अब बाप द्वारा जान चुके हो। सतयुग में भक्ति का नाम निशान नहीं है। अभी तो कितनी धूमधाम है, मेले मलाकड़े बहुत लगते हैं जो मनुष्य जाकर दिल को बहलाएं ना। भक्ति भी एक तरह का फॉर्म ऑफ एंटरटेनमेंट है, तो उसमें भी मेले लगते हैं, कितना है ना, मेलों मलाखड़ों पर भी बहुत जाते हैं, तो वो भी जैसे एक दिल बहलाने की बात है। तुम्हारा दिल तो बाप आकर बहलाते इक्कीस जन्मों के लिए, लेकिन पूछना है अपने आप से, संगम युग पर भी दिल बहला हुआ है? इक्कीस अब अगर अभी बहलेगा तब तो कहेंगे ना इक्कीस जन्मों के लिए बहला रहेगा। तो बाबा कहते बाबा तो अब हमारा दिल ऐसा बहलाते जो इक्कीस जन्मों तक मेले मलाखड़ों में धक्के खाने की आवश्यकता नहीं पड़ती। जो तुम सदैव बहलते रहते हो, तुमको कभी मेले आदि में जाने का ख्याल भी नहीं आएगा। कहाँ भी मनुष्य जाते सुख के लिए, है ना, तो जब सुख स्वरूप नहीं होते तो फिर सुख के लिए जाते हैं, भटकते हैं, सोचते हैं यहाँ मिलेगा वहाँ मिलेगा। तुमको कहाँ पहाड़ों पर जाने की दरकार नहीं है। यहाँ देखो कैसे मनुष्य मरते हैं। मनुष्य तो सतयुग, कलयुग, स्वर्ग, नरक को भी नहीं जानते, है ना। मनुष्य कुछ नहीं जानते, मनुष्य तो यही सोचते हैं बस यही है जो है। तुम बच्चों को तो पूरा ज्ञान मिला है, और ज्ञान मिलता है तो कारण भी समझ में आता है कि सतो प्रधान थे तो कहीं इच्छा नहीं होती थी या संकल्प नहीं चलता था कि कहीं मेले मलाखड़े में जाएं। और अभी पतित बने हैं तो कितना भी मेलों पर धक्के खाएं लेकिन सुख तो मिलेगा नहीं। बाप नहीं कहते कि मेरे साथ तुमको रहना है, है ना, तुमको घर बार भी संभालना है। बच्चे जुदा तब होते हैं जब कोई खिटखिट होती है, फिर भी तुम बाप के संग नहीं रह सकते हो, है ना। बाबा कहते तुम बाबा के संग, सभी बाबा के संग तो नहीं रह सकते। बाबा कहते रहना गृहस्थ व्यवहार में ही है, सब सतो प्रधान बन नहीं सकते। बाबा कहते सबका अपना पार्ट है, किसी का साथ रहने का पार्ट है, किसी का गृहस्थ व्यवहार में रहने का पार्ट है, फिर दोनों अंदर बाहर दोनों में ऐसा नहीं कि सभी सतो प्रधान बनेंगे, कोई सतो कोई रजो कोई तमो अवस्था में भी हैं, सब इकट्ठे रह नहीं सकेंगे। ये राजधानी बन रही है, सब एक जैसे बन जाएं तो राजधानी कैसे बनेगी। जो जितना जितना बाप को याद करेंगे उस अनुसार राजधानी में पद पाएंगे।
मुख्य बात है ही बाप को याद करने, क्योंकि बाबा को याद करने से ही बुद्धि का ताला भी खुलता, ज्ञान धारण होता, गुण भी बाबा से ही मिलते और सेवा के लिए भी बाबा ही जैसे आत्मा को शक्ति भरते। तो याद से सब सब्जेक्ट्स का लेना देना है। तो बाबा कहते पद मिलता है याद के आधार से। बाप स्वयं ड्रिल सिखलाते हैं ना, ड्रिल सिखलाते हैं ना बाबा, एक स्टेप एक है ना, आत्म अभिमानी हो जाओ, फिर परमधाम चले जाओ, बाबा के सम्मुख अनुभव करो, है ना, और फिर डेड साइलेंस में बैठो, मैं और मेरा बाबा। ये है डेड साइलेंस। तुम यहाँ जो कुछ देखते हो उनको देखना नहीं है। देह सहित सबका त्याग करना है और आत्मा बुद्धि बल से देखती है और जब आत्मा बुद्धि को यहाँ से निकाल बाबा के पास ले जाती, याद में एकाग्र कर देती, तो जैसे देखते हुए भी कुछ नहीं देखती। तुम क्या देखते हो? तो बाबा कहते चलो यहाँ का तो कुछ नहीं देखते, फिर देखते क्या हो? तो एक तो अपने घर को और पढ़ाई अनुसार जो पद पाते हो उस सतयुगी राजाई को भी तुम ही जानते हो। तुम सतयुग, जब सतयुग है तो त्रेता नहीं, त्रेता है तो द्वापर नहीं, द्वापर है तो कलयुग नहीं। तो बाबा कहते तुम यहाँ रहते, यहाँ देखते भी नहीं देखते, और देखते क्या हो? घर को और अपने आने वाली राजाई को। अब कलयुग भी है और संगम युग भी है। भल तुम बैठे पुरानी दुनिया में हो, परंतु बुद्धि से समझते हो हम संगम युगी हैं, है ना। तो स्थूल रूप से देखा जाए तो कलयुग में बैठे हैं, लेकिन अब समझते हैं कि हम बाबा के बने हैं और बाबा हमें मनुष्य से देवता बना रहे हैं, तो हम संगम युगी हैं। संगम युग किसको कहा जाता है ये भी तुम जानते हो। बाबा के आने से संगम युग प्रारंभ होता है। हमारा संगम युग जब से हम बाबा के बनते हैं तब से प्रारंभ होता है। तो ये संगम युग भी बहुत इंटरेस्टिंग युग है, स्थूल युग नहीं है। ये कलयुग के अंदर परमात्मा मिलन के अनुभव के आधार से ये युग बना है। तो बाबा कहते हैं इसको भी तुम जानते हो।
भल तुम बैठे पुरानी दुनिया में हो, परंतु बुद्धि से समझते हो हम संगम युगी हैं। पुरुषोत्तम वर्ष, पुरुषोत्तम मास और पुरुषोत्तम दिन भी इस संगम पुरुषोत्तम संगम युग पर ही होता है। बाबा कहते वो जो भक्ति मार्ग में पुरुषोत्तम मास मनाते हैं वो तो इसका यादगार है, लेकिन प्रैक्टिकल में जो पुरुषोत्तम संगम युग है वो अभी चल रहा। पुरुषोत्तम बनने की घड़ी भी इस पुरुषोत्तम युग में ही है। ये बहुत छोटा लीप युग है। लीप युग किसे कहते हैं? लीप माना एक्स्ट्रा होता है। तो जैसे कहते हैं ना, फरवरी लीप महीना है, तो उसमें उनतीस दिन होते हैं, अट्ठाईस की जगह उनतीस दिन होते हैं, जब चार साल में एक बार लीप ईयर होता है। और फिर लीप का दूसरा अर्थ होता है जंप करना, है ना, कूदना। तो ये पुरुषोत्तम संगम युग हाई जंप का युग भी है। तुम लोग बाजोली खेलते हो जिससे तुम स्वर्ग में जाते हो। बाजोली कैसे खेलते हैं? एकदम, है ना, पाँव से चोटी से मुख तक आ जाते। कहाँ शूद्र और कहाँ ब्राह्मण सो देवता, बिल्कुल यू टर्न हो जाता। तो बाबा कहते इससे तुम फिर स्वर्ग में आ जाते हो। बाबा ने देखा है कैसे साधु लोग अथवा कोई कोई बाजोली खेलते खेलते यात्रा पर जाते। बाजोली समझते ना, गुलाटी मारना। तो बाबा कहते हैं ऐसे तुम भी, है ना, पाँव से सीधा सिर तक, है ना, उल्टा बिल्कुल चेंज हो जाते हो। कहाँ कलयुगी से संगमयुगी से सतयुगी बन जाते। बड़ी कठिनाई उठाते हैं। अब इसमें कठिनाई की बात नहीं है, क्योंकि बाबा सहज योग सिखाकर हमें कलयुगी से सतयुगी बनाते। यह है योग बल की बातें। क्या याद की यात्रा तुम बच्चों को कठिन लगती है? बाबा कहते हैं यहाँ तो याद के बल से हम सतयुगी बनते हैं, तो याद में क्या कठिनाई है? नाम तो बहुत सहज रखा है, कहाँ सुनकर डर न जाए, है ना, सहज राजयोग। कहते हैं बाबा हम योग में रह नहीं सकते, तो बाबा क्या कहते हैं? बाबा फिर हल्का कर देते हैं। यह है बाप की याद। बाबा को कहेंगे बाबा हम योग में नहीं रह सकते, तो बाबा कहेंगे अच्छा छोड़ो योग, अपने बाबा को याद कर सकते हो? बोलेंगे हाँ। तो वो कहते हैं बाबा याद करो। याद तो सब चीज़ों को किया ही जाता है ना। बाप कहते हैं अपने को आत्मा समझो, तुम बच्चे हो ना, आत्मा समझेंगे तो आत्मा को उसका पिता तो याद रहेगा ना। ये है, ये तुम्हारा बाप भी है, माशूक भी है। हाँ, आज देखो बाबा कितना सुंदर कहते कि बाबा बाप भी है और माशूक भी है। सब आशिक उनको याद करते हैं, एक बाप अक्षर भी काफ़ी है। बाबा कहते वैसे तो तुम मुझे अनेक संबंधों में याद कर सकते हो, बाकी बाप अक्षर भी काफ़ी है। तुम अपने को आत्मा बच्चा निश्चय करो या आत्मा आशिक निश्चय करो और बाप अथवा माशूक को याद करो। भक्ति मार्ग में तुम मित्र संबंधियों को याद करते हो ना, फिर भी हे प्रभु हे ईश्वर ज़रूर कहते हो, क्योंकि मित्र संबंधियों की याद से आत्मा को सर्व प्राप्तियां नहीं होती, सर्व संबंधों का सुख नहीं मिलता। लेकिन बाबा कहते एक मुझे याद करेंगे ना तो मैं तुम्हें सर्व प्राप्तियां सर्व संबंधों का सुख सदाकाल के लिए दे दूंगा, फिर तुम्हें और किसी को याद करने की आवश्यकता नहीं। लेकिन और किसी को याद करते हैं तो बाप को साथ में ज़रूर याद करते हैं। सिर्फ पता नहीं है कि वो क्या चीज़ है, इसीलिए बिना जाने याद करते हैं तो याद क्या हो जाती, अयथार्थ याद, और फिर उस याद का बल कमाई के खाते में जमा नहीं होता है। आत्माओं का बाप तो परमात्मा है और इस शरीर का बाप तो देहधारी है। आत्माओं का बाप अशरीरी है, आत्मा अशरीरी है, बाप भी अशरीरी है। वो कभी पुनर्जन्म में नहीं आते और तो सभी पुनर्जन्म में आते हैं, इसलिए बाप को ही याद करते हैं, क्योंकि जो पुनर्जन्म में नहीं आते वही हमें पतित से पावन बना सकते हैं। इसीलिए बाबा एक ही हैं जो इस चक्र में आकर सब कुछ गंवाते नहीं। इसलिए बाबा हमें दुख से निकाल सुख में ले जाते, पतित से पावन बना सकते। ज़रूर कभी सुख दिया है तो उनको कहा ही जाता है दुख हरता सुख करता, परंतु उनके नाम रूप देश काल को नहीं जानते। अब जितने मनुष्य उन-, उतनी बातें है ना, क्योंकि मनुष्य ज्ञान नेत्र से अंधे हो गए तो जैसे वो कहानी आती है ना कि अंधों को हाथी मिला तो कोई कहे हाथी ऐसा है तो कोई कहे वैसा है, तो ऐसे ही ज्ञान नेत्र से अंधे हम बच्चों ने, किसी ने कहा बाबा ऐसा है, किसी ने कहा ऐसा है, अनेक मत हो गई हैं। बाबा कितना प्रेम से पढ़ाते हैं, वो है ईश्वर, शांति देने वाला, कितना उनसे सुख मिलता है। तो बाबा कहते एक बाप की याद में कितना कुछ समाया हुआ है, शांति भी सुख भी। और एक ही गीता सुनाकर पतितों को पावन बना देते हैं। गीता ज्ञान दाता है, ज्ञान सागर है, और गीता से ही गति सदगति होती। प्रवृत्ति मार्ग भी चाहिए ना, ना मनुष्य ने प्रवृत्ति मार्ग चाहिए, इसलिए बाबा भी माँ के बिना कार्य नहीं करते। ब्रह्मा और शिव बाबा एक साथ कार्य करते।
मनुष्यों ने कल्प की आयु लाखों वर्ष कह दी है, फिर तो अनगिनत मनुष्य हो जाते। कितनी भूल की है है ना? सौ वर्ष में जो मनुष्य हैं वो एक बिलियन से, है ना, सौ, एक बिलियन से आठ बिलियन हो गए। तो क्या इतनी जनसंख्या के लिए अनेकों वर्ष लगते? अगर इतने होते अनगिनत जनसंख्या हो जाती। तो बाबा कहते ये नॉलेज तुमको अभी मिलती है, फिर प्रायलोप हो जाती है। इस नॉलेज से अभी जो बनना है वो बन जाना है, फिर नॉलेज गुम हो जाती। चित्र तो है जिनकी पूजा होती है ना, नॉलेज से जो संपूर्ण अवस्था बनाई उसके चित्र तो यादगार बनते हैं, लेकिन जिस नॉलेज से हम ऐसा बने वो नॉलेज प्रायलोप हो जाते हैं। परंतु अपने को देवता धर्म का समझते नहीं हैं, है ना। चित्र देखते भी हैं, अपने संपूर्ण स्वरूप के चित्र आज भी हैं, लेकिन ये नहीं समझते कि हम इसी धर्म के हैं या ये हमारे ही पूर्व स्वरूप है, है ना। वैसे देखो कितनी रोचक बात है, कहते भी हैं ये हमारे कुल देवी हैं, कुल देवता हैं, तो इसका मतलब है हम इस कुल के हैं ना, लेकिन फिर भी नहीं समझते कि अच्छा हम इस कुल के हैं तो हम ऐसे क्यों नहीं हैं। जो जिनकी पूजा करते हैं वो उस धर्म के हैं ना, ये समझ नहीं सकते कि हम आदि सनातन देवी देवता धर्म के हैं। क्राइस्ट की पूजा करने वाले क्रिश्चियन धर्म के हैं ना, तो हम देवी देवताओं की पूजा करते हैं तो क्या हम देवता धर्म के नहीं हैं? लेकिन समझ नहीं आता। क्यों नहीं आता? क्योंकि जब पतित बन जाते हैं तो बुद्धि में इतनी ताकत नहीं होती कि ये सोचे कि हम देवता हैं या देवता धर्म के हैं। उनकी ही वंशावली है, ये बाप ही समझाते हैं। बाप कहते हैं तुम पावन थे, फिर तमो प्रधान बन पड़े हो, अब पावन सतो प्रधान बनना है, है ना। फिर बाबा आते तो बुद्धि का ताला खोलते हैं और फिर लक्ष्य पकड़ाते हमें, तो हम लक्ष्य से लक्षण धारण करते हैं। क्या गंगा स्नान से पावन बनेंगे? नहीं, पतित पावन तो बाप ही है। वो जब आकर रास्ता बताएं तब तो पावन बने, रास्ता भी बताएं, फिर योग का रास्ते से हम बाबा से शक्ति लें तो तो पावन बने। पुकारते रहते हैं परंतु जानते कुछ भी नहीं, है ना। भक्ति मार्ग में देखो सब कुछ कर रहे हैं, पुकार रहे हैं, पूज रहे हैं, याद कर रहे हैं, बिना जाने तो उसका बल और फल कैसे मिलेगा। आत्मा पुकारती है ऑर्गन्स द्वारा कि हे पतित पावन बाबा, हमको आकर पावन बनाओ।
सब पतित हैं, काम चिता पर जलते रहते हैं। ये खेल ही ऐसा बना हुआ है। फिर बाप आकर सबको पावन बना देते हैं। ये बाप संगम पर ही समझाते हैं। सतयुग में होता है एक धर्म, बाकी सब वापस चले जाते हैं, है ना। बाकी सब कहाँ जाएंगे? बाकी सब घर जाकर बैठेंगे। तुम ड्रामा को समझ गए हो जो और कोई नहीं जानते हैं। कैसे वही पूज्य जो थे वो पुजारी बन अपने को भूल अपनी पूजा करते हैं और फिर बाबा आकर स्मृति सो समर्थी दिलाकर पुनः हमें देवता बनाते हैं। इस रचना का आदि मध्यंत क्या है, ड्यूरेशन कितना है, ये तुम ही जानते हो। वो सब है शूद्र, तुम हो ब्राह्मण, क्योंकि हमें तो ज्ञान सागर शिव बाबा ने ब्रह्मा मुख से अडॉप्ट कर वो हमें अपना बनाकर पालना करते हैं। तुम भी जानते हो नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार हमारे में भी सब एक जैसा धारण नहीं करते। कोई गफलत करते हैं तो उनके रजिस्टर से दिखाई पड़ता है कि पढ़ाई कम की है ना। चलन के रजिस्टर से भी मालूम पड़ जाता है। गफलत करते हैं तभी तो नींद नहीं खुलती, तभी तो उल्टे शब्द निकलते हैं, युक्ति युक्त यथार्थ कर्म नहीं होते, बोल में मधुरता नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि ज़रूर है कि गफलत करते हैं। कैरेक्टर्स का रजिस्टर होता है, यहाँ भी रजिस्टर होना चाहिए। यह याद की यात्रा जिसका कोई को भी पता नहीं है। सबसे मुख्य सब्जेक्ट है याद की यात्रा। अपने को आत्मा समझ बाप को याद करना है। आत्मा मुख से कहती है हम एक शरीर छोड़ दूसरा लेते हैं। ये सब बातें ये ब्रह्मा बाबा नहीं समझाते हैं, परंतु ज्ञान सागर परम पिता परमात्मा इस रथ में बैठकर सुनाते हैं। कोई ये ना समझे कि ब्रह्मा बाबा समझा रहे हैं। ज्ञान सागर परम पिता परमात्मा ऊंचे ते ऊंच, वो इस रथ में बैठकर ब्रह्मा के शरीर में बैठकर समझाते हैं। कहा जाता है गौमुख मंदिर भी यहाँ बना हुआ है जहाँ तुम बैठे हो, है ना। तो बाबा कहते गौमुख भी वही है। गौमुख माना ये ब्रह्मा बाबा का मुख जिससे शिव बाप ज्ञान सागर ज्ञान गंगा बहाते हैं। जैसे तुम्हारी सीढ़ी है वैसे वहाँ भी सीढ़ी है, तुमको चढ़ने में थकावट नहीं होती है। बाबा कहते वहाँ तो बहुत सीढ़ी है, वहाँ तो थक जाते हैं, लेकिन तुम्हारी सीढ़ी चढ़ने में थकावट नहीं होती क्योंकि बाबा से की याद का बल रहता है।
तुम यहाँ आए हो बाप से पढ़कर रिफ्रेश होने के लिए। वहाँ गोरख धंधा बहुत रहता है, कहाँ? घर में, है ना, गृहस्थ व्यवहार में। तो मधुबन जाते हैं रिफ्रेश होने, शांति से सुन भी नहीं सकेंगे, है ना। घर में घर में तो सुनना भी चाहे तो शांति से नहीं सुनेंगे, या सेंटर पर भी जाते हैं तो भागते रहते हैं कि अब घर जाना है, ये काम है, वो काम है, संकल्प चलता रहेगा, कोई देख ना ले, जल्दी घर जाऊँ, है ना। कई ऐसे हैं जो गुप्त आते हैं तो उनको ये भी रहता है कोई देख ना ले। कितना ओना रहता है, चिंता ही चिंता है। यहाँ कोई भी ओना नहीं, जैसे हॉस्टल में रहते हैं। यहाँ ईश्वरीय परिवार है, शांति धाम में भाई भाई रहते हैं, आत्माएं हैं ना, तो आत्माएं आपस में भाई बहन नहीं हैं, भाई भाई हैं। यहाँ है भाई बहन क्योंकि यहाँ पाठ बजाना है तो भाई बहन चाहिए। सतयुग में भी तुम ही आपस में भाई बहन थे। उनको कहा जाता है अद्वैत राजधानी। अद्वैत राजधानी माना एक धर्म, एक भाषा, एक राज्य, एक कुल, एक मत। वहाँ लड़ाई झगड़ा कुछ भी नहीं होता। तुम बच्चों को पूरी नॉलेज मिलती है कि हम चौरासी जन्म लेते हैं। जिसने जास्ती भक्ति की है उनका हिसाब भी बाप ने बताया है, है ना, कि वो ही अभी आकर ज्ञान लेंगे और जिनकी भक्ति पूरी हुई उनको ज्ञान बिल्कुल समझ में आता है। तुम ही शिव की अव्यभिचारी भक्ति करना शुरू करते हो। जो आदि में भक्ति शुरू करते वो पहले पहले किसकी भक्ति करते? पहले शिव बाबा की, फिर श्री कृष्ण की, फिर लक्ष्मी नारायण, फिर श्री राम सीता, फिर गणेश हनुमान, फिर प्रकृति पूजन। तो सारी यात्रा बाबा बताते हैं। फिर वृद्धि होती जाती है, वो वो है सब भक्ति। ज्ञान तो एक ही होता है और ज्ञान तो ज्ञान सागर बाबा संगम युगे ही देते हैं। तुम जानते हो हमको शिव बाबा पढ़ाते हैं। ये ब्रह्मा तो कुछ भी नहीं जानते थे। जो ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर था वो इस समय ये बने हैं, फिर मालिक बनते हैं तत्वम, है ना। तो बाबा कहते हैं जैसे ब्रह्मा बाबा साधारण से अभी अपने ब्रह्मा स्वरूप में स्थित होते और फिर विश्व का मालिक बनते, ऐसे तुम भी तुम भी साधारण से ब्राह्मण सो देवता बनते हो। तत्वम माना तुम भी एक तो मालिक नहीं बनेंगे ना, तुम भी पुरुषार्थ करते हो, पूरी राजधानी चाहिए। यह है बेहद का स्कूल, इसकी ब्रांचेस ढेर होंगी। देखो कितनी ब्रांचेस हो गई, इतनी ब्रांचेस तो किसी की भी पूरे विश्व में नहीं है। गली गली घर घर में हो जाएंगे।
कहते हैं हमने अपने घर में चित्र रखे हैं, मित्र संबंधी आदि आते हैं तो उनको समझाते हैं। तो गली गली घर घर में ब्रांच खुल गई ना, जो इस झाड़ के पत्ते होंगे वो आ जाएंगे, है ना, वो तो कहीं भी आ जाएंगे। जैसे ही आप सेवा करना शुरू करेंगे, जो इस कुल के हैं वो अपने आप आ जाते हैं। उन्हों के कल्याण के लिए तुम करते हो। चित्रों पर समझाना सहज होगा, है ना। बाबा कहते हैं साइकोलॉजिकली भी चित्र से आत्मा जल्दी बुद्धि में ग्रहण करती, बुद्धि चित्रों से समझती है। शास्त्र तो ढेर पढ़े हैं, अब सब भूलने हैं। बाप है पढ़ाने वाला, वही सच्चा ज्ञान सुनाते हैं। शास्त्र कोई ज्ञान के नहीं है, शास्त्र तो ढेर है, लेकिन ज्ञान जिससे पावन बनते, सदगति होती, वो ज्ञान बाबा आकर सुनाते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की मीठे मीठे सिकी लदे मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। ओम शांति। धारणा के लिए मुख्य सार है, डेड साइलेंस की ड्रिल करने के लिए यहाँ जो कुछ इन आँखों से दिखाई देता है उसे नहीं देखना है। देह सहित बुद्धि से सबका त्याग कर अपने घर और राज्य की स्मृति में रहना है। अपने कैरेक्टर्स का रजिस्टर रखना है। पढ़ाई में कोई गफलत नहीं करनी है। इस पुरुषोत्तम संगम युग पर पुरुषोत्तम बनना और बनाना है। वरदान है सदा सर्व प्राप्तियों से भरपूर रहने वाले हर्षित मुख हर्षित चित्त भव। बाबा कहते जब भी कोई देवी या देवता की मूर्ति बनाते हैं तो उसमें चेहरा सदा हर्षित दिखाते हैं। तो आपके इस समय के हर्षित मुख रहने का यादगार चित्रों में भी दिखाते हैं। बाबा ने कहा ना, इसी संगम युग की जो संपूर्ण अवस्था है उसी के यादगार चित्र बने हैं। तो ज़रूर है संगम युग में ही हम ऐसी अवस्था को प्राप्त करेंगे जहाँ सदा हर्षित मुख हर्षित चित्त रहेंगे। हर्षित मुख अर्थात सदा सर्व प्राप्तियों से भरपूर, है ना। हर्षित कब रहते, खुशी क्यों गायब होती है? जब लगता है मेरे पास ये नहीं है। लेकिन जब सदा सर्व प्राप्तियों से भरपूर है तो सदा हर्षित मुख है।
जो भरपूर होता है वही हर्षित रह सकता है। और भरपूर कौन होता? जिसका बुद्धि योग बाबा से है। अगर कोई भी अप्राप्ति होगी तो हर्षित नहीं रहते। अब भौतिक प्राप्तियों से तो पेट नहीं भर सकते ना। तो जो विधिवत बाबा से सर्व संबंध सर्व प्राप्तियां अनुभव करता है वही हर्षित रहता है। कोई कितना भी हर्षित रहने की कोशिश करे, बाहर से हंसेंगे लेकिन दिल से नहीं, है ना। हंसना बाहर से होता है, हर्षित रहना दिल से होता है। वो तब होगा जब अंदर सर्व प्राप्ति का अनुभव होगा। आप तो दिल से मुस्कुराते हो क्योंकि सर्व प्राप्तियों से भरपूर हर्षित चित्त है। हमारा गीत क्या है? पाना था सो पा लिया, अब और क्या बाकी रहा। स्लोगन है, पास विद ऑनर बनना है तो हर खजाने का जमा खाता भरपूर हो। हर खजाना, तन मन धन समय श्वास संबंध वचन कर्म, सबको जब हम श्रीमत पर सेवा में लगाते हैं तो उससे जमा का खाता बनता है। और फिर बाबा जो हमें ज्ञान गुण शक्ति का खजाना देते, उसको भी जब हम कार्य में लगाते हैं, पुरुषार्थ में, सेवा में, तो उससे भी जमा का खाता बनता है। जैसे दुनिया में इन्वेस्टमेंट करने से कमाई बढ़ती है ना, यहाँ भी अपने खजानों को इन्वेस्ट करेंगे तो खाता भरपूर होगा। और जब बिल्कुल खाता भरपूर हो तो अंत में पास विद ऑनर हो सकेंगे, सज़ाएं नहीं खानी पड़ेगी। भरपूर खाते से धर्मराजपुरी को एकदम सेकंड में पार कर लेंगे और वहाँ सज़ाएं खाने के लिए रुकना नहीं पड़ेगा। अच्छा, ओम शांति।